मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय सोमवार को अंबिकापुर में आयोजित वीरांगना रानी दुर्गावती बलिदान दिवस परिचर्चा विचार गोष्ठी में शामिल हुए। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने वीरांगना रानी दुर्गावती की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री साय ने कहा कि रानी दुर्गावती नारी शक्ति की प्रतीक थी और उन्होंने मुगलों का डटकर मुकाबला किया था। हम सभी के लिए गौरव का विषय है कि वे जनजाति समाज से थी। उन्होंने कहा कि रानी दुर्गावती का बलिदान हम सभी देशवासियों को प्रेरित करता है।
हमारे वेदों में भी कहा गया है, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते तत्र देवता रमन्ते। जहां नारियों की पूजा होती है वहां भगवान वास करते हैं। तो ये हमारे वेदों में भी और हमारे देश में प्राचीन काल से ही नारियों का सम्मान हुआ है। आज हम लोग भगवान का नाम भी लेते हैं तो पहले भगवती का नाम आता है। सीताराम, राधा कृष्ण, उमापति महादेव। तो आप सोच सकते हैं कि सनातन धर्म में नारियों का कितना सम्मान रहा है। और हमारे देश में महारानी दुर्गावती जैसे अनेक वीरांगनाएं हुई हैं जिनका गौरवपूर्ण इतिहास है। और जैसे हमारे सोहन सिंह जी बता रहे थे कि इस देश की आजादी की लड़ाई में जनजाति समाज का बहुत बड़ा योगदान रहा है, चाहे वो धरती आबा बिरसा मुंडा हो, शहीद वीर नारायण सिंह जी हो, गुंडाधुर हो, गेंद सिंह हो, अनेकों जनजाति समाज के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हुए हैं। लेकिन इतिहास में जितना इनको स्थान मिलना चाहिए उतना मिला नहीं। कई लोगों का तो इतिहास में नाम आया ही नहीं। लेकिन मैं हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आज उन्होंने जनजातियों को समझा है, जनजातियों का मान सम्मान बढ़ाया है। जैसे आज इस देश के सर्वोच्च पद महामहिम राष्ट्रपति के पद पर भी जनजाति समाज की हमारी एक बहन श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी को उन्होंने बैठाया है। अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री थे तो जनजातियों के विकास के लिए पहली बार भारत सरकार में आदिम जाति कल्याण मंत्रालय का गठन किए। तो आप सोच सकते हैं कि वास्तव में अनुसूचित जनजाति वर्ग का चिंता किसने किया है? आज धरती आबा बिरसा मुंडा, जिनकी भगवान की तरह पूजा होती है, 15 नवंबर, आज 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस के रूप में किसी ने स्थापित किया है तो भी हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और आज जितने भी अनुसूचित जनजाति के महापुरुष हैं, जिनका योगदान आजादी के लड़ाई में हुआ है, ये सबको महत्व मिल रहा है इतिहास के पन्नों में भी, और जगह जगह उनके लिए संग्रहालय वगैरह बन रहे हैं। और महारानी दुर्गावती जो गढ़मंडला की महारानी थी, आज मध्य प्रदेश के अंदर में जबलपुर में उनके यादगार में करोड़ों रुपया खर्चा करके वहां पर स्मारक बनाया जा रहा है, वो केंद्र डेवलप किया जा रहा है। तो वास्तव में हमारे प्रधानमंत्री जी धन्यवाद के पात्र हैं कि जनजाति समाज का गौरव बढ़ा रहे हैं। आज chattisgarh में हमारे जैसा एक अनुसूचित जनजाति का बेटा को मुख्यमंत्री बना दिए। उड़ीसा में उड़ीसा में पहली बार वहां पर सरकार बनी है तो वहां भी एक आदिवासी भाई को मुख्यमंत्री बना दिए। तो ये हम लोगों के लिए गौरव की बात है और इसके लिए हमारे प्रधानमंत्री जी के हम सब लोग बहुत आभारी हैं, क्योंकि हम लोगों को और एक दो कार्यक्रम अटेंड करना है और दिल्ली का भी बुलावा आ गया है, इसलिए जल्दी रायपुर पहुंचना पड़ेगा। इसलिए और मैं ज्यादा नहीं कहते हुए, मैं आपके संभाग का बेटा हूं, आप सब लोगों ने आशीर्वाद दिया है और मोदी जी ने और पार्टी ने मुख्यमंत्री का दायित्व संभाला है। तो अब पूरा chattisgarh के साथ साथ सरगुजा संभाग का और हमारा जो ट्राइबल संभाग बस्तर है उसका विशेष विकास की जिम्मेदारी हम लोगों के ऊपर में है। और बजट में भी हम लोगों ने दोनों संभाग के लिए बहुत ध्यान दे रहे हैं। आप सब लोगों को मालूम होगा कि जो प्राधिकरण वगैरह का गठन डॉक्टर रमन सिंह के सरकार में हुई थी, वो सबको फिर हम लोग पुनर्जीवित कर रहे हैं और उसके माध्यम से भी सरगुजा संभाग और बस्तर संभाग का विकास करेंगे। और वैसे भी सरकार के पास विकास के लिए पैसे का अभाव नहीं होगा। और आपको ये भी हम बताना चाहेंगे कि जो बस्तर संभाग आदिवासी बाहुल्य है और जहां पर नक्सलवाद है, आज भी पांच जिले वहां पर नक्सलवाद से ग्रसित हैं और छह महीने हमारी सरकार को हुए हैं, जिस तरह से नक्सलवाद के साथ लड़ रहे हैं, आप लोगों को मालूम है, बड़ी मजबूती के साथ लड़ाई लड़ रहे हैं और आज डबल इंजन की सरकार है, उसका भी लाभ हम लोगों को मिल रहा है। लगातार नए नए सुरक्षा कैंप खोल रहे हैं, आज 25 से ज्यादा सुरक्षा कैंप खोले हैं और जहां भी सुरक्षा कैंप खोल रहे हैं, एक कैंप के पांच किलोमीटर रेडियस में जितने भी गांव आते हैं, वहां पर सरकार की 36 योजनाओं को प्राथमिकता के साथ पहुंचाने का काम कर रहे हैं। उन गांवों में सड़क पहुंच जाए, बिजली पहुंच जाए, वहां राशन कार्ड पहुंच जाए, उनका आधार कार्ड बन जाए, उनका आयुष्मान कार्ड बन जाए। छत्तीस योजनाओं पर सरकार का फोकस है और बड़ी तेजी से वहां पर विकास हो रहा है और आज सैकड़ों की संख्या में नक्सली विकास की मुख्यधारा से जुड़ने के लिए आत्मसमर्पण भी कर रहे हैं। तो ये विकास का काम वहां पर चल रहा है। और एक तो मैं इस अवसर पर ऐसा कहना चाहूंगा अपने जनजातीय गौरव समाज के बंधुओं से कि हम लोगों को पढ़ाई पर अपने बच्चों को विशेष जोर देना है और इसके लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। आज पूरे प्रदेश में प्रयास एक संस्था है प्रयास, जिसके माध्यम से हमारे अनुसूचित जनजाति के बच्चों को पढ़ाई में विशेष योगदान मिलता है। ऐसे चौदह सेंटर हैं और भी खोलने का प्रयास हो रहा है। और जो हमारे बच्चे हैं जो प्रतियोगी परीक्षा में बैठना चाहते हैं, आई।